आस्मेल आपने तरहीम, अस्लाम लिएकुम ब्यों स्टुडन्स, आज हम से स्थिप्रास की मैस का लेक्चर नम्बर फ्रोर करेंगे, स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर लेक्चर नम्बर फोर है हमारा थाइप्स ऑफ सेट्स पढ़ेंगे हम इसमें there are three types of sets sets की तीन टाइपस है number one finite sets number two infinite sets and number three empty sets सबसे पहले है finite set a set having finite number of elements is called a finite set consider the following examples of set finite sets में elements की तदाद होती है वो हमें पता होती है वो finite होती है हम उनको काउंट कर सकते हैं जैसे कि दा सब्सक्राइब अब आपको बता रहा है कि दस से कम नाच्राइब से वह बता सकते हैं one two three four five six seven eight and nine the set of vowels in the English alphabet vowels भी आप बता सकते हैं इसी तरह बहुत सारे examples हैं इसके बाद हम पढ़ते हैं infinite sets infinite sets इसके opposite होता है इसमें हम कि इसके बाद infinite infinite sate infinite सफका मैंने आपको बता आब भी opposite ओता है उसमें limited होते हैं limits और इसमें unlimited होते हैं दसे हेविंग unlimited number of elements इसका रड़ा infinite set for examples आप भी हमने जो पिछला लेक्टे किया था उसमें सब्सक्राइब करें इसके बाद हमारे पास एंप्टी सेट और इसको नाल सब्सक्राइब इसके नेम से पता चल रहा है किस तरह का सथ होगा डेफिनिशन इसकी देख लेते हैं सेट हैं जिसमें कोई भी एलमेंट ना हो इसको हम एंप्टी सेट या नल सेट उसके बाद है हमारे पास सिंगल एटन सेट असा जिसमें सिरफ एक एलमेंट हो जैसे के यह देखें आपको इसको बोलते हैं सिंगल एटन सेट उसके बाद है इक्वल एन इक्वैलेंट सेट अब इक्वैल और एक्वैलेंट में क्या फरेक है वह फ्रॉम प्रॉम दी प्रीवेंस क्लासे स्वियार फिमिला फिमिलियर विदी कंसेप्ट ऑफ वन-to-one कोर्रिस्पोंडेंस है वो इसनॉल चेक वर रिझा एंट अब अल सीच रॉम लेट है अब देखें उसको बास्रोंcountry बंदरिक जहरीं मतलब इसका इलमेंस mr. डी और चैंड़ और से और और सिर्ट एक कॉझेख है we can examine that corresponding to each element of the set A there is an element of set B उपर A में था तो B में भी था it means two sets are establishing one-to-one correspondence which can be denoted by A corresponding B such types of sets are called equivalent set इसको बोलते हैं A equivalent to B अब इसकी definition है हमार पास two sets are called equivalent if and only if one-to-one correspondence can be established between them अगर उसमें one-to-one corresponding होगी तो वो क्या होगा हमारे पास equivalent set इसके बाद है non equivalent set यह देखें एक्जांपल देख लें आप इसकी one-se-a, three-se-e, five-se-i, seven-se-o लेकिन यू नहीं है तो यह हमार पास क्या होगा non equivalent two sets are called non equivalent if one-to-one correspondence can not be establishing between them अगर इसमें corresponding नहीं होगी तो यह क्या होगा non equivalent इसके पाद हम last set पढ़ेंगे equal set इसमें देखें करें के पी एंड क्यू तो सेट्स हैं एक पी है एक हमार पर सेट की हुए फ्रॉम अबव वी कैन इंग्जामिन दर्ट इच एलिमेंट ऑफ दी सेट पी जो एलिमेंट पी का है वो क्यू में भी है और क्यू का आज के लिए बस इतना है इतना यह डेफिनिशन मैंने आपको करवाई है इनको लर्न कीजिएगा एक्साइज में हेल्फ फूल होंगी स्टे ब्लेस्ट अलाह अपिस